नई जनरेशन नई जनरेशन एक बात को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है। उसको ऐसा लगता है कि जो हमारा पार्टनर है, वो बहुत खूबसूरत होना चाहिए। खूबसूरती को लेके एक अलग ही किस्म का क्रेज़ होता है। इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा। अगर आप चाहते हो कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी शांतिमय ढंग से निकले तो आप अपने से कम खूबसूरत पार्टनर के साथ शादी करना। आप में से काफ़ी लोग सोच सकते हैं, ये क्या बात हुई? कम खूबसूरत से क्या मतलब होता है? खूबसूरती का शादी से क्या संबंध? देखिए, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो साइकोलॉजिकल लेवल पे इम्पैक्ट डालती हैं। आप ये चाहते हो कि आपका जो पार्टनर है, वो आपसे ज़्यादा खूबसूरत हो। ज़ाहिर सी बात है, नॉर्मल व्यक्ति की यही सोच होती है। लेकिन जो व्यक्ति ज़्यादा खूबसूरत होता है, उसको शुरू से ही अटेंशन, कॉम्प्लीमेंट्स ज़्यादा मिलते हैं और जिसकी वजह से वो अपनी खूबसूरती को लेके कुछ ज़्यादा कॉन्शियस रहता है। अब खूबसूरती को लेके कॉन्शियस रहने का मतलब ये है कि जब आप किसी की तारीफ़ करते हो कि आप तो बहुत खूबसूरत दिखते हो, तो दूसरा इंसान जब इस किस्म की तारीफ़ें सुनता है तो उसका दिल और दिमाग इस किस्म की तारीफ़ें और सुनना चाहता है, जिसकी वजह से वो अपनी खूबसूरती पे कुछ ज़्यादा ही ध्यान देने लग जाता है। तो ज़्यादा वक्त ये लोग अपनी खूबसूरती पे ही देते हैं। और जो दूसरी व्यवहारिक खूबसूरती है या दूसरी जो दिमागी खूबसूरती है, इंटेलेक्चुअल ब्यूटी, जो कि जैसे आपका ज्ञान है, आपकी समझ है, जैसे जैसे किताबें पढ़ते हैं आप, किताबें पढ़ने के बाद आपका जो दिमाग है उसको समझ आती है, समझदारी आती है, इन लोगों का उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता। इन लोगों को इस बात का पूरा घमंड होता है कि ये बहुत खूबसूरत हैं और इनको तो कोई भी आसानी से मिल जाएगा, और मिलते भी हैं इनको। इनके खूबसूरती के जाल में बहुत लोग फंसते हैं। इनको ऐसा लगता है कि हम खूबसूरत हैं और हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जहाँ जाते हैं वहाँ इनको टेंशन मिलती है। देखिए, हम जितनी मर्जी इक्वालिटी की बातें कर ले, लेकिन सही मायने में मेरे को तो कहीं इक्वालिटी दिखाई नहीं दी। मान लीजिए कोई लड़की है, बहुत खूबसूरत है, वो कहीं पे इंटरव्यू देने जाती है और अच्छे कपड़े डाल के जाती है टाइट फिटिंग के, तो कितनी संभावना है कि उससे सवाल जवाब बहुत किए जाते हैं। वो जैसे ही कमरे में एंटर होती है वो सेलेक्ट हो जाती है। बहुत केसेस में ऐसे होता है कि लड़का अगर बहुत खूबसूरत है, फिटिंग अच्छी है, कपड़े की फिटिंग अच्छी है उसकी और फिटनेस भी उसकी अच्छी है, जैसे ही वो इंटरव्यू के जो रूम होता है उसमें एंटर करता है और वहाँ पे कोई फीमेल स्टाफ होता है या फीमेल इंटरव्यू लेने वाले जो लोग होते हैं, वो देखते ही उसको सेलेक्ट, दिमाग में ओके, ये नेचुरल है क्योंकि आप खूबसूरत चीज़ को देखना चाहते हो, आप खूबसूरत लोगों को अपने आसपास रखना चाहते हो, उससे एक अलग ही ग्लैमर आता है। कई लोग तो खूबसूरत लड़कियों को, औरतों को अपने ऑफिस में इस वजह से लग, इस वजह से रखते हैं क्योंकि रौनक लगी रहती है कि चलो ऑफिस जाने को मोटिवेशन मिलता है। खूबसूरत औरत ऑफिस में होती है तो इंसान वक्त से पहले जाने की कोशिश करता है। ये ये चीज़ बिल्कुल साइकोलॉजिकल लेवल पे बिल्कुल समझ में आती है क्योंकि आप अपोजिट सेक्स की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, आप उनको इम्प्रेस करना चाहते हैं। तो जिन ऑफिसेज में खूबसूरत लड़कियां होती हैं वहाँ पे जो लड़के होते हैं वो भी थोड़ा ज़्यादा ही डिसेंट हो जाते हैं। उनके कपड़े पहनने का स्टाइल, उनकी बात करने का स्टाइल, उसमें अलग ही डिसेंसी आ जाती है, चाहे वो अपने कॉलेज में कितने ही ज़्यादा इन नॉन डिसेंट हो।
तो उनके पीछे अब लड़की है, खूबसूरत लड़की है। अगर आप किसी खूबसूरत लड़की का सोशल मीडिया देखेंगे तो इतने लड़कों के मैसेज आए रहते हैं कि वो तो चेक भी नहीं करती है। इतनी फ्रेंड रिक्वेस्ट नेचुरल है। जब किसी व्यक्ति को इतना अटेंशन मिलता है तो उसके लिए ये सब चीज़ें बहुत नॉर्मल हो जाती हैं और आदत पड़ जाती है। तो जब ऐसे व्यक्ति की शादी होती है तो वो सब चीज़ें आपसे भी वैसी एक्सपेक्ट करता है। वो ये कहता है कि देखो, मैं तो हूँ खूबसूरत, अब तुम्हें अपना काम करना है, मेरा काम है सिर्फ खूबसूरती को मेंटेन करना, बाकी सब आप देखो। इस किस्म की सोच हो जाती है लोगों की। और फिर ऐसे लोग ना डिमांड करते हैं कि हमें ब्यूटी प्रोडक्ट्स ला के दो, हमें ज्वेलरी ला के दो, और आपके पास इतना पैसा नहीं होता क्योंकि इनको शौक होता है अच्छे कपड़े पहनने का, आप इतना नहीं कर सकते हो, फिर आपकी लड़ाइयाँ होती हैं। और जो आदमी होते हैं, अगर आदमी खूबसूरत हो, जब आदमी खूबसूरत होता है तो लड़कियाँ उसको खूब अटेंशन देती हैं, तो जो उसकी पत्नी होती है वो ज़रूरत से ज़्यादा ही इनसिक्योर रहती है और वो भी अपनी पत्नी की बिल्कुल केयर नहीं करता क्योंकि उसको पता है कि उसको अटेंशन मिलती है, उसको लोगों से अटेंशन मिलती है और वो पत्नी जो है ना वो भी झुक के रहती है उसके सामने। अगर वो गुस्सा भी कर देगा तो भी पत्नी ये सोचती है कि नहीं, इसको छोड़ना आसान नहीं है, इतना खूबसूरत आदमी कहाँ मिलेगा। मैंने कितने रिलेशनशिप्स ऐसे देखे हैं जो कि पूरी तरीके से टॉक्सिक रिलेशनशिप थे, लेकिन कोई ना कोई एक पार्टनर इतना खूबसूरत था जिसकी वजह से दूसरा उसको छोड़ नहीं सका। उनकी ये सोच होती थी कि अगर इसको छो-, इसको छोड़ दिया तो यार इतना खूबसूरत तो नहीं मिलेगा, इतना खूबसूरत प्रेमी या प्रेमिका नहीं मिलेगी, तो कोई बात नहीं, झेल लेते हैं। और वो खुद को इस बात की तसल्ली देते रहते थे बोल के कि कोई नहीं, वक्त के साथ ये बदल जाएगा या इसको हम बदल देंगे अपने प्यार से, क्योंकि प्यार में तो बड़ी ताकत होती है। ये सब बातें होती हैं, प्यार में क्या ताकत होती है मुझे तो समझ नहीं आता, क्योंकि मैंने तो कभी किसी एक व्यक्ति को बदलते नहीं देखा कि जो कि आपकी प्यार की वजह से बदल गया। मैं एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ, लोग आपकी प्यार की वजह से बदलने का नाटक ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ज़रा सी आपकी उनके साथ किसी बात को लेके लड़ाई होती है, वो फिर से अपनी पुरानी आदतों को अपने जीवन में ले आते हैं। मान लीजिए आप फिटनेस कॉन्शियस हैं, आप अपने पार्टनर को बोलते हैं, आप अपनी गर्लफ्रेंड को बोलते हैं कि मॉर्निंग में उठ के एक्सरसाइज किया करो। जब तक आप उसको अच्छे से रखते हो तब तक तो वो आपकी बात सुनती है। जिस दिन कभी लड़ाई होगी तो वो अब एक्सरसाइज नहीं करेगी, आपकी आपकी बात नहीं मानेगी। क्यों? क्योंकि आपने कहा है एक्सरसाइज करने के लिए, आपकी बात कैसे मान ले? अब आप सोच सकते हो कि यार कहा तो हमने है, लेकिन फ़ायदा तो तुम्हारा ही है ना, हमारे लिए थोड़े करनी है एक्सरसाइज, तो तुमने अपने लिए करनी है। हमें नहीं पता, तुमने कहा है इसलिए हम नहीं करेंगे। अब तो बात अहम पे आ गई, ऐसा करते हैं। लेकिन देखिए जो खूबसूरती होती है ये कोई बहुत लंबी वक्त नहीं रहती है, ये तीस साल के बाद ये फिर ढलनी शुरू हो जाती है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। मैंने बहुत लड़कियाँ देखी हैं बहुत खूबसूरत कॉलेज टाइम में, और उनतीस तीस के बाद आप पहचान नहीं सकते कि कॉलेज में कितनी खूबसूरत थी और अब सब कुछ बदल जाता है। लड़के बदल जाते हैं, लड़के में भी सारा चेंजेस आ जाते हैं। लड़के जब कॉलेज में होते हैं कितने फिट होते हैं और बाद में अंकल लगने लग जाते हैं। नेचुरल है, उम्र का फ़र्क पड़ता है, क्यों नहीं पड़ता है। आप चाहे कितना अपनी केयर करें, लेकिन दिखाई देता है उम्र का असर।
कुल मिला के बात यह है कि आप जब शादी करते हो तो एक बात ज़रूरी इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहली बात तो यह है कि ना, जिस भी जिस भी व्यक्ति के साथ शादी करते हो, आप उसको समझदार मान के तो मत चलो। आप ये तो सोचो ही मत कि वो व्यक्ति समझदार है, क्योंकि लोग अपनी समझदारी सिर्फ अपने दफ्तर तक ही सीमित रखते हैं। घर में आके लोग इमोशनल बिहेव करते हैं, इमोशनली बिहेव करते हैं। समझदारी का बहुत वो इस्तेमाल करते नहीं हैं, ज़रा ज़रा सी बात पे गुस्सा होता है तो रिएक्ट करते हैं। तो कुल मिला के बात यह है कि आप जो भी कुछ करते हो, आप ये समझो कि आपको अपने पार्टनर के साथ एडजस्ट करना ही पड़ेगा। अगर आपका पार्टनर थोड़ा एवरेज गुड लुकिंग ना हो, एवरेज हो, मैं ये नहीं कहता कि एवरेज सारे ही अच्छे होंगे, एवरेज आपको टेंशन देंगे, गुड लुकिंग भी दे सकते हैं, लेकिन मैंने इन जनरल सामान्य तौर पे एक बात कही है। सामान्य तौर पे अगर आप अपने से कम खूबसूरत व्यक्ति के साथ शादी करोगे तो वो आपको टेंशन देगा, वो इनसिक्योर फील करेगा, इसलिए वो आपको अपने पास रखने की पूरी कोशिश करेगा। तो ये फ़ायदा है। और दूसरी चीज़ ये है कि देखो, पति पत्नी की खूबसूरती पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आप कितना मर्जी खूबसूरत पार्टनर ले आओ, दो चार छः महीने के बाद आपको वो उसकी खूबसूरती बोरियत लगने लग जाती है। इंसान उस खूबसूरती से ऊब जाता है, क्योंकि एक चीज़ को आप देखते हो, बार बार देखते हो, तो फिर आपको उसमें कुछ नयापन नहीं लगता, वो बोरियत लगने लग जाता है। आपको एक टाइम के बाद ऐसे दिमाग में आता है कि इसमें है क्या यार, क्या मैंने इसमें देखा था, क्योंकि एक ही चीज़ को आप बार बार देखते हो तो फिर ऊब जाते हो आप। तो खूबसूरती से आप ऊब सकते हो, लेकिन समझदारी से या म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से इंसान नहीं ऊबता। अगर आप किसी व्यक्ति के साथ दोस्ती करते हो या शादी करते हो, वो मैच्योर है, समझदार है, चाहे कम बात करता है लेकिन सही बात करता है, तो आप भविष्य में जब इस फैसले के बारे में सोचोगे कि आपने ये फैसला क्यों लिया था, आप खुश होगे इस फैसले को लेके, ये इंसान मुझे दुख नहीं देता, ये इंसान मुझे शांति देता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बताई है। खूबसूरती देख के शादी मत करना। शादी करना तो दो चीज़ें देख के, पहली चीज़ ये है कि व्यक्ति की इनकम क्या है, क्या ये अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकता है, क्योंकि बाद में बच्चे भी होंगे, उनको पालना भी है, मजाक थोड़ी है फैमिली। अब दूसरे देशों में क्या होता है, वो तो लड़का लड़की पसंद आए शादी कर ली और फिर डिवोर्स कर देते हैं। क्यों? क्योंकि आदमी तो कमाता नहीं था, फैमिली को चलाने के लिए जो जिम्मेदारी होती है वो निभा ही नहीं पाता वो, क्योंकि कमाई नहीं है। तो शादी जो चीज़ होती है उसको रियलिस्टिकली देखना चाहिए कि आदमी क्या कमाई करता है, क्या अगर वो कमाई नहीं करता तो उसकी फैमिली में इतना है जो आपको अच्छी तरीके से रख सके। फैमिली अच्छी फैमिली है, स्ट्रॉन्ग फैमिली है, लेकिन प्रेफर यही करो कि आदमी कुछ करता हो, क्योंकि मैंने ये भी देखा है कि जो लोग काम नहीं करते हैं वो बाद में फैमिली का जो पैसा होता है वो नशे में ही ख़राब होता है, वो पैसे का जो नशे में ख़राब करते हैं वो लोग। तो आदमी कुछ करता होना चाहिए, कुछ कमाई होनी चाहिए एक चीज़, और दूसरी चीज़ है इंसान थोड़ा सा मैच्योर होना चाहिए, समझदार होना चाहिए। खूबसूरत कम हो, बहुत कम हो, कोई दिक्कत नहीं, आपके लिए बाद में जो मायने रखता है वो सिर्फ शांति मायने रखती है। अगर आपका जो पति है, जो प्रेमी है, अगर आपके साथ इज्जत प्यार से रहता है, आपको वो अच्छा लगने लग जाएगा, अगर वो आपकी इज्जत करता है। लेकिन आपका पार्टनर बहुत खूबसूरत है, आपके साथ गाली गलौज करता है, बदतमीजी करता है, आपको नफरत हो जाएगी उससे। तो ये कुछ बेसिक सी बातें हैं। तो कुल मिला के एक बात समझ लीजिए, शादी उसी व्यक्ति से करिए जिसमें धैर्य हो, जिसमें शांति हो, समझदारी हो, जो आपको सुनता हो, जो आपको समझता हो। खूबसूरत ना हो, कम हो, डजेंट मैटर, क्योंकि तीस के बाद तो वैसे ही खूबसूरती ढलनी शुरू हो जाती है। बस मैं यही कहना चाहूँगा। और दूसरी बात यह है कि ये मत समझना कि शादी है दिक्कत होती है, शादी में एडजस्टमेंट होती है और एक टाइम के बाद एडजस्ट कर लेते हैं, दोनों ही दोनों ही साइड से लोग एडजस्ट करते हैं और हो जाती है एडजस्टमेंट एक टाइम के बाद। Thank you.